नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
खतियानी जोहार यात्रा में हेमंत सोरेन बोले, खतियानी ही करेगा राज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को कोडरमा से खतियान जोहार यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत की। कोडरमा में खतियान यात्रा को संबोधित करते हुए उन्होंने Jharkhand के मूल निवासियों और उनके अधिकारों की जमकर पैरवी की। सीएम ने कहा है कि बिहार में बिहारी, उड़ीसा में उड़िया, बंगाली में बंगाली राज करता है, लेकिन Jharkhand में छत्तीसगढ़िया राज कर रहा था। अब समय आ गया है कि Jharkhand पर भी सिर्फ एक झारखंडी ही राज करेगा। रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि आज तक Jharkhand के मूलवासी की पहचान नहीं हो पाई थी। 20 सालों तक इनके अधिकारों का हनन होता रहा, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। सोरेन ने कहा है कि खतियान का मतलब है अपनी पहचान। भारत में हमारी पहचान कैसे हो कि हम झारखंडी हैं, इसके लिए यह जरूरी था। उन्होंने कहा है कि इंसान दुनिया भर में घूमता है, लेकिन उसकी पहचान एक ही होती है। उन्होंने कहा है कि जो खतियानी है वही झारखंडी है। गढ़वा के रंका व चिनिया जंगल के आसपास फिर दिखा तेंदुआ। गढ़वा के रंका पश्चिमी वन क्षेत्र के समीपवर्ती गांवों में तेंदुए को लेकर एक बार फिर से भय का माहौल बना हुआ है। ग्रामीणों की माने तो बंदुआ बरवाडी गांव के जंगल से सटे इलाकों में रविवार से मंगलवार दोपहर और शाम के समय कई जगहों पर लगातार तेंदुआ को देखा गया, जबकि ग्रामीणों की सूचना पर पहुंचे वनकर्मियों ने भी पग चिन्ह की शिनाख्त के पश्चात अधिकारियों को इलाके में तेंदुआ होने की जानकारी दी है। वन कर्मियों ने बरवाडीह एवं बंदुआ गांव के ग्रामीणों को विशेष सतर्कता बरतने की सलाह दी है। मंगलवार दोपहर को चिनिया थाना क्षेत्र के बरवाडीह गांव से बंदुआ होते हुए चफला गांव तक हो रहे सड़क निर्माण कार्य से जुड़े लोगों ने बताया है कि सड़क निर्माण कार्य में लगे जेसीबी एवं ट्रैक्टर चालक गाड़ी बंद कर खाना खा रहे थे, तभी एकाएक बगल से गुजर रहे तेंदुए को देखा। तेंदुए पर नजर पड़ते ही कर्मी खाना पीना छोड़कर जेसीबी के केबिन में घुस गए। कर्मियों ने बताया है कि करीब दो मिनट में ही तेंदुआ वहां से वापस जंगल की ओर चला गया। ढिबरा की वैध कारोबार की होगी शुरुआत। Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड यानी जेएसएमडीसी के द्वारा कोडरमा और आसपास के इलाकों में सालों से जमा ढिबरा के निष्पादन को लेकर आज से वैध कारोबार की शुरुआत हो सकती है। बता दें कि मार्च 2022 में ही इससे संबंधित नीति पर कैबिनेट से स्वीकृति प्राप्त की जा चुकी है। फिलहाल अवैध रूप से ढिबरा का कारोबार कोडरमा और आसपास के इलाकों में चल रहा है। इसे रोकने के लिए विभिन्न स्तर पर विधायकों एवं जनप्रतिनिधियों ने भी सवाल उठाया था। कैबिनेट से अनुशंसित नीति के अनुसार ढिबरा डंप में अबरख की मात्रा और गुणवत्ता का आकलन जेएसएमडीसी को करना है। इसके बाद इस डंप का केमिकल एनालिसिस होगा और इसी रिपोर्ट के आधार पर अबरख की गुणवत्ता का आकलन किया जा सकेगा।
cm Hemant ने कहा, अबरख उद्योग के लिए नया कानून जल्द। खतियानी जोहार यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को कोडरमा से की। यहां के बागीटांड़ स्टेडियम में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम जहां पूरी तरह भाजपा पर हमलावर रहे, वहीं अपने सरकार की उपलब्धियां गिनाते हुए भविष्य की योजनाओं को सामने रखा। सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि भाजपा ने राज्य अलग होने के बाद 20 वर्ष में 18 वर्ष से ज़्यादा समय तक राज किया, पर झारखंडियों को पहचान नहीं दिला पाए। भाजपा ने सिर्फ जाति, धर्म, हिंदू मुस्लिम के नाम पर लोगों को लड़ाया और लड़ा रही है, पर हमारी सरकार ने झारखंडियों के लिए खतियान आधारित पहचान दिलाने का काम किया है। अपने संबोधन की शुरुआत ही खतियानी जोहार के साथ करते हुए हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य के युवाओं को न रोजगार के लिए चिंता करनी है और न बच्चों को भविष्य की पढ़ाई के लिए। सरकार सभी के लिए व्यवस्था कर रही है। कोडरमा और गिरिडीह जिले के अबरख उद्योग को लेकर सीएम ने कहा है कि कोडरमा में सबसे उच्च क्वालिटी का माइका मिलता था, पर आज इसकी क्या स्थिति है। पूर्व की सरकारों ने इस मामले में कुछ नहीं किया है। एचईसी के अधिकारियों ने राष्ट्रपति से की मदर ऑफ ऑल इंडस्ट्रीज को बचाने की गुहार। Jharkhand की राजधानी Ranchi के धुरवा में स्थित mother of all industries heavy engineering corporation को बचाने की गुहार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से लगाई है। एचईसी के अधिकारियों ने मंगलवार को महामहिम को एक पत्र लिखा है, जिसमें एचईसी की दुर्गति के बारे में विस्तार से बताया गया। साथ ही यह भी बताया गया है कि इस अहम संस्था के कर्मचारियों को चौदह महीने से वेतन का भुगतान नहीं किया गया। इसकी वजह से अधिकारी और कर्मचारी विषम परिस्थितियों का सामना कर रहे हैं। अनुबंध कर्मियों ने शुरू की हड़ताल। सोमवार को राजभवन का घेराव करने के बाद से अनुबंध कर्मी हड़ताल पर बैठ गए हैं। कर्मियों का कहना है कि अब जब तक उनकी बात नहीं सुनी जाएगी तब तक यह हड़ताल जारी रहेगी। आपको ज्ञात हो कि संघ पारा मेडिकल नियमावली 2018 में आंशिक संशोधन करते हुए स्वास्थ्य विभाग के सभी पारा मेडिकल कर्मियों को वर्ष 2014 की तरह विभागीय समायोजन की प्रक्रिया अविलंब शुरू नहीं होने के कारण आक्रोशित है। मांगे पूरी नहीं होने पर 16 जनवरी को संघ ने मुख्यमंत्री आवास का घेराव किया। टाटा स्टील में जूनियर इंजीनियर्स की बहाली। टाटा स्टील लिमिटेड ने जूनियर इंजीनियर ट्रेनी 2023 बैच के लिए आवेदन आमंत्रित किया है। टाटा स्टील लिमिटेड के कर्मचारियों, पूर्व कर्मचारियों के बच्चों के लिए और कर्मचारी वार्ड पुत्र पुत्री दामाद कर्मचारी का कोई पुत्र नहीं हो के लिए आवेदन कर सकते हैं। प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों को उनकी प्रशिक्षण अवधि के दौरान पंद्रह हज़ार सैंतालीस रुपये प्रति माह मिलेगा। केवल प्रशिक्षण की अवधि के दौरान बाहरी उम्मीदवारों को भोजन के साथ मुफ्त छात्रावास प्रदान किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन 28 जनवरी तक कर सकते हैं। वहीं 10 फरवरी को एडमिट कार्ड मिलेगा और 19 फरवरी को लिखित परीक्षा होगी।
बिहार जा रही तिरसठ लाख की शराब Jharkhand में जब्त। बिहार ले जाई जा रही अवैध शराब की एक बड़ी खेप को dumka पुलिस ने जब्त करने में सफलता पाई है। हंसडीहा पुलिस ने तिरसठ लाख रुपए की विदेशी शराब जब्त की है। कंटेनर में लादकर इस शराब को हंसडीहा थाना क्षेत्र के पगवारा पहाड़ी के पास लाया गया था और वहां से बिहार के अलग अलग हिस्सों में खपाने के लिए उसे छोटे छोटे वाहनों में लोड किया गया था। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कंटेनर समेत दो अन्य वाहनों में लदे कुल 810 पेटी अवैध विदेशी शराब जब्त की है। गुमला में जमीन दलालों के खिलाफ ग्रामीणों का फुट्टा गुस्सा। गुमला जिला के चैनपुर प्रखंड में रौतिया जाति की जमीन को दलालों के द्वारा बेच दिया जा रहा है। इसमें प्रशासन की भी संलिप्तता का आरोप लगाया गया। जमीन दलालों की इस करतूत से रौतिया जाति का गुस्सा फूट पड़ा और मंगलवार को चैनपुर मुख्यालय की मुख्य सड़क को चार घंटे जाम रखा। रौतिया जाति के अनुसार 50 एकड़ से अधिक जमीन को दलालों द्वारा अंचल कर्मियों की मिली भगत से फर्जी तरीके से लिखवा लिया गया, जिससे रौतिया समाज में आक्रोश है। चैनपुर बस स्टैंड को जाम कर आक्रोश प्रदर्शन किया, वहीं सौ भी बीच सड़क पर रखा। बस स्टैंड लगभग चार घंटे जाम रहा। व्हाट्सएप ग्रुप पर लॉटरी चलाने वाला गिरफ्तार। Jharkhand और पश्चिम बंगाल की सीमा पर स्थित पूर्वी सिंहभूम जिला के गालूडीह स्थित आंचलिक मैदान के पास पान गुमटी से लॉटरी का धंधा संचालित हो रहा था। पुलिस ने इसका खुलासा किया है। मंगलवार को पुलिस ने यहां छापेमारी कर संचालक गालूडीह पाटम हुलिया निवासी गौतम मंडल को गिरफ्तार कर लिया है। गौतम मंडल के घर से 20.89 लाख रुपए नकद बरामद किए गए। पुलिस ने दो मोबाइल फोन, पांच नोटबुक, लॉटरी खेलने वाले के नाम, पता व मोबाइल नंबर भी जब्त कर लिया है। सालखन मुर्मू ने जमशेदपुर से किया मरांग बुरु बचाओ का आगाज। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने पूर्वी सिंहभूम के जिला मुख्यालय जमशेदपुर से मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा का आगाज किया है। मंगलवार को उन्होंने टाटा नगर में कहा है कि हेमंत सोरेन की सरकार ने आदिवासियों को धोखा दिया है। इस सरकार ने लिखित रूप से पारसनाथ पहाड़ को जैनियों को सौंप दिया, इसे आदिवासी समाज कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। जमशेदपुर समेत Jharkhand में पचास से अधिक जगहों पर आदिवासियों ने धरना प्रदर्शन किया है। बता दें, सालखन मुर्मू ने कहा है कि गिरिडीह स्थित पारसनाथ पहाड़ मरांग बुरु को बचाने के लिए भारत यात्रा की शुरुआत की गई है। पूर्वी सिंहभूम में उपायुक्त कार्यालय समेत Jharkhand के अलग अलग हिस्से में पचास से अधिक स्थानों पर धरना प्रदर्शन गया। जेडीयू ने कहा, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान cm Hemant का राजनीतिक एजेंडा। तीन दिवसीय दौरे पर Jharkhand पहुंचे जदयू के नवनियुक्त प्रदेश प्रभारी और बिहार सरकार में मंत्री डॉक्टर अशोक चौधरी ने Jharkhand में उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय नीति लागू होने को Hemant सरकार का राजनीतिक एजेंडा बताया है।
उन्होंने मंगलवार को स्टेट गेस्ट हाउस में पार्टी नेताओं के साथ बैठक के बाद मीडिया के एक सवाल पर कहा है कि खतियान आधारित स्थानीय नीति तभी लागू हो पाएगी जब केंद्र इस पर स्वीकृति देगी। राज्य सरकार के केंद्र से संबंध जगजाहिर है, ऐसे में केंद्र से स्वीकृति मिलेगी या नहीं, यह बड़ा सवाल है। ऐसे में फिलहाल अभी तो यह अधर में है। सरकार के नियम बदलते ही डीलरों ने निकाली नई तरकीब। राशन कार्डधारियों को उचित मात्रा में अनाज मिले, इसके लिए सरकार ने पीडीएस सिस्टम में जनवरी 2023 से नई पद्धति लागू की है। राशन वितरण में कोई गड़बड़ी न हो, इसके लिए ई पॉस मशीन को माप तौल कांटे से साथ अटैच कर दिया गया है। इसके बाद राशन डीलरों ने तरकीब निकाली और राशन वितरण में फिर से गड़बड़ी शुरू कर दी है। अब पहले की तरह ही कार्डधारियों की हकमारी शुरू हो गई है। बता दें, सोमवार को ही पाकुड़ प्रखंड के इलामी पंचायत भवन में राशन कार्डधारियों ने जमकर हंगामा किया है। लाभार्थियों का आरोप था कि राशन डीलर ई पॉस मशीन के साथ माप तोल मशीन अटैच तो कर देते हैं, लेकिन अनाज के साथ अलग से बटखारा रखकर कम अनाज दे रहे हैं। जैक ने जारी नहीं किया हिंदी का model paper. Jharkhand academic council JAC की ओर से दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए बोर्ड परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। परीक्षा चौदह मार्च से शुरू होगी, लेकिन जैक ने अभी तक विद्यार्थियों को मॉडल पेपर के सिर्फ एक एक सेट ही दिए हैं। वहीं हिंदी विषय का एक भी मॉडल पेपर जारी नहीं किया गया। विद्यार्थियों को पैटर्न समझने में परेशानी हो रही है। इससे पहले पाँच विषयों का मॉडल प्रश्न पत्र जारी किया जाता था। वहीं प्रत्येक विषय के पाँच पाँच सेट भी मॉडल पेपर मिलते थे। बता दें, 2023 में होने वाली परीक्षा के लिए विद्यार्थियों का प्रश्न पैटर्न बदल गया है। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों तरह के प्रश्न पत्र के आधार पर परीक्षा होगी। तेरह हजार स्वास्थ्य कर्मचारियों ने काम किया बंद। झारखंड एक ऐसा राज्य है जहां स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर करने का दावा किया जाता है। इन दावों के पीछे कोशिशें कितनी मजबूत होती है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि आज राज्य के तेरह हजार स्वास्थ्यकर्मी सड़कों पर बैठे हैं। बता दें, अपने विभिन्न मांगों को लेकर धरना पर राज्य भर के स्वास्थ्य कर्मचारी बैठे हुए हैं, जिस वजह से विभिन्न जिलों के पीएचसी, सीएचसी में स्वास्थ्य कार्य बाधित हैं। धरना पर बैठे स्वास्थ्य कर्मचारियों की एक ही मांग है कि उन्हें नियमित किया जाए। अनुबंध पर बहाल एएनएम, जीएनएम, लैब टेक्नीशियन के विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व कर रही बीना देवी बताती है कि पिछले पंद्रह वर्षों से वह सरकार के लिए सेवा दे रही है। ग्रामीण एवं सुदूर क्षेत्रों में सभी स्वास्थ्य योजनाओं को क्षेत्र के अंतिम लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। इसके बावजूद राज्य सरकार उनके नियमितीकरण को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठा रही है। धन्यवाद।